राम राम भाई सभी लोगों को जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, टाइटल से आपको देख के पता लग गया होगा कि ये वीडियो किस चीज़ के ऊपर है और मैं क्यों बना रहा हूँ। मतलब मेरा क्वेश्चन है, मैं ना मैं पहले क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि ना ये वीडियो कोई हेट वीडियो है, ना ये किसी को रिप्लाई है, ना किसी को मैं इसमें नीचा दिखा रहा हूँ, ना मैं किसी को उल्टा बोल रहा हूँ। It's just on me. मतलब सिर्फ मैं, मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं आप लोगों से जो मुझे देखते हैं, चाहे न्यूट्रल ऑडियंस हो गई, चाहे मेरे चाहने वाले हो गए, चाहे मेरे हिटर्स हो गए। <coughs> खांसी हो रही है थोड़ा, ये कभी ऑडियो ख़राब हो मेरी ना, तो मेरा टाइटल देख लिया होगा, वाई ऑलवेज मी। मतलब मैंने ऐसा क्या कर दिया जो हर जगह पे मेरा नाम ख़राब होता है। मतलब वो उसका आंसर मांगने आया हूँ मैं आप लोगों से। सो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ऐसा क्यों। मतलब मैं बहुत दिल से सारी चीज़ें रख रहा हूँ और ना कोई मेरे पे स्क्रिप्ट है, ना मेरे पे कुछ मैंने सोच के वीडियो बना रहा हूँ। ऑन the spot मैंने कैमरा खोला और बस आप लोगों से क्वेश्चन है कि भाई why always me, why always Elvish Yadav. अब रही काशी विश्वनाथ की बात, मंदिर जब मैं गया, मंदिर सब लोग खुशी से जाते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि किसी गलत भावना से जाएं। मंदिर जो भी लोग जाते हैं या फिर जो भी अपने रिलीजियस जगह पे जाते हैं, सब लोग अपने खुश खुशी मन से जाते हैं कि भगवान के दर्शन हो, भगवान के आगे हाथ जोड़ें, मत्था टेकें, कुछ प्रार्थना करें, कुछ मांगें, दिल को सुकून मिलता है। मतलब काशी ऐसी जगह है जहाँ पे सुकून मिलता है कि वहाँ जाओ, भगवान का नाम लो, क्योंकि पूरी रिलीजियस जगह है। सब लोग वहाँ वहाँ पे ग्रीट भी ऐसे करते हैं, जय महाकाल, हर हर महादेव, सारी चीज़ें ऐसे होती हैं। तो बहुत अच्छा लग रहा था मुझे वहाँ पे कि मैं आया हूँ और भगवान ने बुलाया मुझे, महादेव महादेव जी ने खुद बुलाया जिससे मैं उनके दर्शन कर सकूँ। <coughs> जब सारे दर्शन ख़त्म हो गए, चलो मैं शुरू से स्टोरी सुनाता हूँ कि क्या हुआ उधर और बाद में क्या हुआ और क्या नहीं होना चाहिए था और जो भी। मंदिर में मैं गया तो ना, मंदिर के अंदर जो पुजारी होते हैं, जो वहाँ का स्टाफ होता है, जो वहाँ का प्रोटोकॉल होता है, उन्होंने पूरी सहायता करी मेरी पूरी अच्छे से। उन्होंने स्टार्टिंग में मेरे को बोला कि यहाँ पे ना फ़ोन्स अलाउड नहीं है। आपने देखा होगा मैं ना व्लॉग बनाता हूँ <coughs> हर जगह जाके, मतलब जहाँ भी मैं जाता हूँ मेरा व्लॉग ज़रूर रहता है। उन्होंने मेरे को बोला, और मेरा जो व्लॉग आएगा कल उसमें भी आप देखना कि मैंने क्या बोल रखा क्या नहीं। तो उन्होंने बोला कि एलविश भाई यहाँ पे ना फ़ोन अलाउड नहीं होंगे और कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ आप नहीं लेके जा सकते अंदर। तो घड़ी तो मैं पहनता नहीं, तो मेरे दोस्त है निक हो गया, मनीष हो गया और एक भाई और था, क्या नाम था उसका, चंदन भाई।
चंदन।
उन उन तीनों, तीन घड़ी थी मेरे को याद है। उन्होंने घड़ी भी उतार दी, मैंने अपने फ़ोन भी दे दिए, लक्ष्य ने अपने फ़ोन दे दिए, हम साथ में ही थे। मतलब मैंने तो अपने बैग में रख के गया था गाड़ी में ही।
गाड़ी में।
तो वहाँ पे अंदर गए, बहुत अच्छे से दर्शन करे, मास्क लगा रखा था मैंने पूरे टाइम पे।
और वहाँ पे जो, वहाँ जो स्टाफ होता है उन्होंने मेरी फ़ोटो क्लिक करी, क्योंकि उनके खुद के भी कैमरा मैन होते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे जितने भी बॉलीवुड के एक्टर्स हैं वहाँ पे जाते हैं, उनकी फ़ोटोज़ भी आपको दिख गई होंगी वहाँ के स्टाफ के साथ, वहाँ के जो पुजारी जी हैं वहाँ मेन, उनके साथ भी, चाहे राजकुमार राव, तमन्ना भाटिया, कार्तिक आर्यन और कौन कौन था, विराट कोहली भाई, रणबीर, आलिया, और भी बहुत सारे हैं।
रणवीर आ, आलिया।
देखो गिनती तो है नहीं ना मुझे पता। ये इन सब इन सब लोगों ने दर्शन करे, सारी चीज़ें करी, भगवान का नाम लिया और आ गए अपने अपने घर पे। हम भी आ गए थे अपने घर पे। घर आके देखा कि कोई एक वकील भाई साहब है हमारे, नाम प्रतीक प्रतीक पता नहीं जो भी है, उन्होंने वीडियो बना रखी है, अपराधी elvish yadav आ गया यहाँ पे, वो। एक तो इन्हें ये नहीं पता वकील साहब को कि एक्यूज्ड और जिस एक्यूज्ड और गिल्टी में फ़र्क क्या होता है, पता नहीं कौन सी किताबें पढ़ी। It's okay भाई, वो नन ऑफ my business, ना मैं उनको कोई पर्सनली जानता, ना मेरी कोई पर्सनली हेट है कि मैं किसी वकील को गलत बोलूँ। वकील मेरे बहुत सारे दोस्त वकील हैं भाई, सबकी बहुत इज्जत करता हूँ मैं, सब अच्छा काम कर रहे हैं, सब अपने खारे कमा रहे हैं, बहुत रिस्पेक्टेड जॉब है वकील होना। उन भाई ने मेरे को बोल रखा है इस पर इतने मुकदमे दर्ज है, इसने ये कर रखा है, वो कर रखा है, मंदिर में इसकी एंट्री कैसे हो गई, मंदिर में इसने फ़ोटो कैसे खिंचा ली, जिसके ऊपर उन्होंने कंप्लेंट डाली सीपी ऑफिस I guess. तो मंदिर प्रशासन जो है उन्होंने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, जहाँ पे elvish yadav की फ़ोटो खींची गई है वो हमारे द्वारा खींची गई है और वो रेड जोन नहीं है, वो नियंत्रित एरिया है जहाँ पे आप फ़ोटो क्लिक करवा सकते हो मंदिर के थ्रू, वहाँ पे फ़ोन अलाउड नहीं है।
हम्म।
और अभी अभी मेरे सामने एक फ़ोटो आई जिसमें वकील साहब ने खुद वहाँ पे फ़ोटो खिंचवा रखी है। ये, ये मतलब कितनी, मतलब ये कैसी बात है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि खुद करो, सब लोग करें तो सही, elvish yadav वो चीज़ करे तो गलत, मतलब कि मैं कोई बाहर का हूँ या फिर <laughs> या फिर या फिर ये सीन समझ नहीं आ रहा मुझे कि सब सब लोग वही चीज़ कर रहे हैं और मैं भी वही चीज़ कर रहा हूँ, बल्कि मैं तो खुद से करना भी नहीं चाह रहा था और elvish yadav गलत है। मतलब इसका आंसर है तेरे पास कि मैं क्यों गलत हूँ इस चीज़ में, बता दे। कोई आंसर हो मेरे जायज़ तो प्लीज़ मेरे को करेक्ट करना, नहीं तो मेरे को बताओ कि मैंने ऐसा क्या गलत कर दिया।
भाई देखो वैसे तो इसका आंसर कोई बनता नहीं पर जहाँ तक सिर्फ एक चीज़ है क्या पता कुछ लोग इसलिए जलते हैं क्योंकि छोटी सी उम्र में आपने सक्सेस ज़्यादा पा ली या तो उनके सपने आपने पूरे कर लिए वो नहीं कर पाए।
भाई देखो ऐसी बात है, इतना तो कोई मैं सक्सेसफुल हुआ नहीं, मेरे से छोटे छोटे एज में लोग बिलियनर हैं भाई, बहुत कमा रहे हैं, बहुत अपना नाम कर रहे हैं, घर वालों का नाम रोशन कर रहे हैं, सब कर रहे हैं यार। हाँ, हमें तो किसी से फ़र्क नहीं पड़ता कि हम तो खुशी होते हैं फलाना आदमी तरक्की करे, दूसरे आदमी की तरक्की देख के हमें तो खुशी होती है। मतलब मुझे समझ नहीं आता कि दूसरे आदमी से कोई जल कैसे सकता है कि वो ऐसी तरक्की कर रहा है। ये ये मन में ही नहीं है, इन इनबिल्ट सेटिंग्स है मेरे अंदर ना कि कभी ऐसे ना मैं सोच सकता और ना मैं कभी सोचूंगा, क्योंकि हमें घर वालों ने भी ये सिखाया है और आसपास जितने भी अ, लोगों के बीच में मैं रहा हूँ सबने ये सिखाया कि भाई खुश रहो, दूसरे आदमी से सीखो, अगर वो कुछ अच्छा कर रहा है उससे सीखो, उसके पीछे मत पड़ो, उसकी टांग मत खींचो अगर तुम्हारा कोई लेना देना भी नहीं है। अब मेरे नाम से भाई किसी को फेम मिलता हो, किसी को हाइप मिलती हो, वो तो देखो क्या ही बात है वो, चाहे मेरी खुशकिस्मती कह लो चाहे मेरी बदकिस्मती कह लो, कि लोगों को नेगेटिव डाल के भी बहुत ज़्यादा उनको लगता है कि वो बहुत बड़े आदमी बन गए। तो मेरी सभी लोगों से भाई एक गुजारिश है, प्रार्थना है मेरी सभी लोगों से, एक रिक्वेस्ट है कि देखो मैंने, तुम जानते हो मेरे को इतने टाइम से, मेरे को जो जो फॉलो कर रहा है उसको पता होगा किस टाइप का आदमी हूँ मैं, क्या नेचर रखता हूँ, मेरा क्या करता हूँ मैं, क्या नहीं करता, सब पता है सब लोगों को। सोशल मीडिया पे आधी से ज़्यादा ज़िंदगी है मेरी, बल्कि नब्बे परसेंट ज़िंदगी मेरी सोशल मीडिया पे है। तो किसी इंसान को इतना इतना पीछे मत पड़ो कि you know दिल से बद्दुआ निकले उनके लिए। मैं देता नहीं, पर भगवान तो देख रहा है भाई। देखो भगवान को सब दिखता है किसके साथ गलत हो रहा है, किसके साथ सही हो रहा है, वो सबके कर्मों की सजा ही देता है। अब मान लो मेरे साथ ही हो रहा है, मैंने कभी कोई कर्म कर रखे होंगे जिसकी सज़ा मैं आज भोग रहा हूँ, पर जो लोग आज मेरे साथ बुरा कर रहे हैं उनके कर्मों की सज़ा उन्हें बाद में मिलेगी, क्योंकि क्योंकि ये दुनिया ऐसी चलती है भाई, जैसा कर्म करोगे वैसा भोगोगे। अब मेरा नाम ख़राब करके मीडिया वालों मीडिया वाले भी चला देते हैं एलविश ये है, एलविश वो है, तो किसी का भला नहीं होना। तो जो भी है मेरी तरफ से तो यही है भाई कि टारगेट एक ही आदमी हो रहा है इस टाइम पे। पता नहीं एक, एक दौर आता है क्या कि हर हर टाइम पे एक ना एक आदमी ऐसा होता है जिसको आप टारगेट कर सकते हो, जिसका नाम उछाल के आप आ, नाम गेन कर सकते हो। जो भी करना है भाई, देखो सबकी अपनी अपनी पर्सनल राय है। बाकी मैं तो सभी लोगों से ही बोल सकता हूँ कि जो मेरा साथ दे रहे हैं इस टाइम में, बहुत बहुत शुक्रिया। जो जो मेरा सपोर्ट कर रहे हैं, सही का सही का साथ दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और ऐसे ही प्यार बनाए रखो, हम लड़ते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे और काम करते रहेंगे, मुंह पे स्माइल रख के ऑलवेज। तो ये मैंने तो ये चीज़ सीख ली कि this is part of life, time है गुजर जाएगा, ऐसा टाइम आया ऐसा भी आएगा, अच्छा करेंगे तो कुछ, कुछ बुरा करेंगे दोबारा ऐसा भी हो जाएगा। अभी तो यूं ही चल रही है ज़िंदगी ना, कुछ करो या ना करो कहीं ना कहीं नाम आ ही जाता। रोज़ सुबह उठ के देखो भाई elvish yadav न्यूज़ डालना कुछ आ रखा है क्या?
कोई नहीं, भगवान में पूरा विश्वास है, सब बढ़िया
भगवान पे महादेव पे पूरा विश्वास है, वहीं से आए हैं हाथ जोड़ के हम तो भैया। तो जो होगा अच्छे के लिए होगा। Thank you so much सभी लोगों को, मौज करो यार और तरक्की करो सब अपनी लाइफ में, किसी से जलो मत, खुद मेहनत करो, बराबरी करो। क्या कह रहे हैं? क्या बराबरी करो, जलो मत।
हाँ भाई।
यस ओके गाइस, मैं भी नहीं कर रहा इसको लाइक कमेंट शेयर कुछ मत करो, बस मेरी मेरा छोटा सा मैसेज था आप सभी लोगों की पहुंचना चाहिए मेरे दिल की बात भी जो मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि माहौल ना काफ़ी नेगेटिव हो जाता है। हूँ तो एट the and इंसान ही मैं, कोई अलग से तो पैदा नहीं हो रखा मैं कि भाई बाहर से आ रखा हूँ, इसको तो कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता। इंसान है यार, पच्चीस साल का हूँ मैं, और फ़र्क हमें भी पड़ता है भैया हर चीज़ से, घर वालों को भी पड़ता है, घर वालों को ऐसे देख के भी फ़र्क पड़ता है। मैं तो चाहूँगा भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो जैसा मेरे साथ हो रहा, और खूब सब लोग भाई ऊंचाइयाँ ऊंचाई ऊंचाइयाँ छुएँ सब लोग ना लाइफ में। मैं तो बस यही दुआ करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ। ठीक है जी, राम राम, बाय बाय।